नमस्कार दोस्तों मैं हूँ तमन्ना और आप देख रहे हैं OKCredit बहुत बहुत स्वागत है आपका दोस्तों हमेशा इस क्लाइडफॉर्म पे हम नए बिजनस आइडिया लेकर आते हैं वो बिजनस आइडिया जो आपको ग्रो करने में आपकी मदद कर सकते हैं और साथी साथ आपकी जो वीडियो की डिमांड होती है वो भी हम यहाँ पर अपलोड करते हैं कुछ क्वेरिज जो हमें आई होती है वो भी हम सॉल्फ करते हैं तो आज जिस बिजनस के हम बात करेंगे वो है किराना स्टोर का बिजनस हम सब चानते हैं कि किराना स्टोर असेंशल्स में आता है क्योंकि सर्दी हो, गर्मी हो कैसा भी महाल हो इवन कि अब करोना है लेकिन हाँ किराना स्टोर बंद नहीं है लॉक्डाउन में भी वो खुले हैं क्योंकि वो असेंशल्स की केटगरी में आता है तो किराना स्टोर का बिजनस आप कैसे कर सकते हैं कैसे खोल सकते हैं क्या-क्या बारी किया है इस बिजनस पर वो हम आपको आज इस वीडियो के जरीए बताएंगे इस वीडियो का अंतक देखेगा पसंद आए तो लाइक कीजेगा शेयर का बटन दबाईएगा और हाँ बैल इनका बटन दबाना पिल्कुल मत भीलगेगा और अंतक देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि क्या कुछ चाहिए आपको किराना स्टोर खोलने के लिए और वीडियो पसंद आता है तो लाइक ज़रूर कीजिए कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें कि किस तरह के वीडियो आपको बिजनस को लेकर और देखने हैं तो चलिए आज बात करेंगे किराना स्टोर की वही किराना स्टोर जो आपके घर के आसपास भी होगा तो चलिए बिना देद के शुरुआत करते हैं इस वीडियो की किसी भी रिटेलर का लक्ष ये है कि वो अधिक से अधिक बिक्री हासिल करे और किसी भी समय खरीदारी करने वाले ग्राकों की संख्या बढ़ाए क्या आप जानते हैं कि किराने के स्टोर को विस्तार कर अधिक मुनाफा कमाया जा सकता है इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे किराना के स्टोर का विस्तार किया जा सकता है किराना दुकान में वेराइटी बढ़ाएं किराने के स्टोर को फेमस और अधिक मुनाफा वाला बनाने के लिए सबसे महतवपून है store पर हर variety के सामानों को रखा जाए और किराना सामान wholesale rate पर बेचें आपके किराने के store में जतने अधिक से अधिक variety के सामान उपलब्द रहेंगे आपके पास उतनी ही संख्या में ग्राहक आएंगे इस तरह बिक्रीब बढ़ती जाएगे और मुनाफ़ा भी बढ़ता जाएगा किराना दुकान में क्या-क्या सामान रखना चाहिए एक किराना दुकान में वो सभी जरूरतों की चीजें होनी चाहिए जिसके अविशकता लोगों के दैनिक जीवन में होती है जैसे दाल, चावल, शक्कर, चाय, आटा, घी, तेल, मसाला, आदी ग्राकों के जरूरत के अनुसार सामानों को रखें किसी भी किराना स्टोर पर अगर ग्राहक के मन मताबिक सामान उपलब्ध होता है तो ग्राहक दुकान पर बार बार जाना पसंद करता है यहां दुकानदार को यह ध्यान रखना चाहिए कि वो एक रिजिस्टर अपने पास हमेशा रखे रिजिस्टर में उन सामानों के नाम लिखे जिसे ग्राहक मांगे और आपके पास उपलब्ध ना हो उस सामान का नाम लिख कर रख लीजिए और समय मिलते ही उस सामान को मंगवा लिजिए इससे आपके दुकान के ऊपर लोगों की विश्वस्मियता बढ़ती जाएगी कस्टमर सर्विस अच्छी रखे कि राना स्टोर का बिजनस सीधे सीधे ग्राकों से जुड़ा बिजनस है इस बिजनस में कस्टमर सीधे सीधे दुकानदार से सामान खरीता है तो दुकानदार की ये दिम्मेदारी होती है कि वे ग्राक के साथ प्रोफेशनल विवहार करे कस्टमर सर्विस बढ़िया रखे कस्टमर सर्विस अच्छी रखने का यहां मतलब है कि जब ग्राहक आपके दुकान पर किसी सामान को खरीदने आता है तो उसे जो सामान चाहिए होता है उसे तुरंथ मिलना चाहिए बेवजा किसी ग्राहक को इंतजार ना करना पड़े किराना स्टोर का विस्तार करने के लिए कस्टमर सर्विस अच्छी रखना बहुत जरूरी है किराना स्टोर की ब्रांडिंग करने से मतलब है कि अपनी दुकान के बारे में अच्छी खबरे चलवाने का प्रयास करें अब आपका सवाल होगा ये कैसे हो सकता है तो इसके लिए बहुत यासान तरीका है कि समय समय पर आप अपनी दुकान पर कुछ चूट का ओफर देते रहें। जब दुकान पर ओफर की घूशना करें तो कुछ पैंफलेट चफा लें। जब भी कोई ग्राहक आए उसे वो पैंफलेट देते रहें। इससे ये होगा कि आपके दुकान के बारे में लोगों की अच्छी राय बनेगी और अधिक लोग खरीदारी करने के लिए आएंगे। तो सबसे पहले नई जगा की तलाश करने का कारे करें। नई जगा ऐसी होनी चाहिए जोहाँ पर लोग रहते हैं और साधन यानी आने जाने की अच्छी सुविधा मौचूद हो। मार्केट रिसर्च से ये पता चलता है कि जिस स्थान पर आपकी दुकान है, वहाँ पर लोग कैसे हैं और वहाँ की लोगों की जरूरत क्या है। इससे बड़ा फाइदा ये होता है कि आपको स्थानिय लोगों की जरूरतों के बारे में पता चलता है। जब लोगों की जरूरत का पता चलता है तभी ये समझ में आता है कि किराना बिजनस में कौन-कौन सा प्रोड़क्ट रखा जा सकता है, इस तरह कारोबार के बारे में समझ भड़ती है और आपके बिजनस का विस्तार होने के साथ ही बिक्री बढ़ती है, पैसों का ऐसे करें तो अभाव एकसी बात है कि अगर आप अपने किराना स्टोर को बढ़ा करेंगे, विस्तार करेंगे तो उसके लिए पैसों की जरूरत पड़ेगी, इस जरूरत को पूरा करने के लिए आप बिजनस लोन का सहारा ले सकते हैं, अगर आपका बिजनस दो साल से अधिक है और कि आप कितना पैसा खर्च करके इस बिजनस को स्टार्ट कर सकते हैं, क्या कुछ लिमिटेशन्स हैं वो आपको इस वीडियो के पता चल गई होंगी, और पेशेंस बनाए रखेगा, क्योंकि हर बिजनस में पेशेंस बहुत जरूरी है, ऐसा नहीं हो सकता कि अभी आपने का क्या है, और बस चुटकियों में आपको ग्रहाग मिलना शुरू हो जाएं, थोड़ा सा पेशेंस रखे और क्योंकि मार्केट में बहुत जादा कॉम्पिटिशन है, उस चीज़ को भी ध्यान में रखना है कि आपको अपनी यूएसपी क्या बनानी है, फिलाल मुझे दीज आपके बिजनस का सच्चा साथी